वो एक बहुत ही संसकारी दिन था, सब कुछ अच्छा चल रहा था, लेकिन अचानक से एक बहुत ही असंसकारी घटना घटी, उसने चौकलेट का रैपर खोला, लेकिन अंदर चौकलेट ही नहीं थी यारे, यह क्या तुम बच्चों की कान यह सुन रहा है हो, अजादोने का सचो, जितनी किताबे पढ़ोगे उतने ही आजाद रहोगे, पढ़ना यही हमारे संसकार है, और आजादी की खिड़की भी यही है, जितना पढ़ोगे, उतना आजाद होगे, आजादे, यह, हाँ, हा वखकः घर अच्छावत जयाओ चोंद नहीं व performer कोड़ फो करा संसकारी मैडम ने कहा है मैं किताबों से अजादी मिलेगी वर कल के दुश्मान उनका उनका जंडे का मतलब था किताब चुछने साहदी मिलें किताबों से खौद सरोना है जला जर्दी ज्लोगि पना शुरू अब तक तो नहीं है पोड़ते रहा हम हमी भी यहीं है और नहीं अब अब भी यहीं पर है अब भाया जल्दिसर जाब बिल गया एक मस्तवल आइडिया अम वैसा ही भागेंगे जैसे यह चुह पिंजरे से भागा था मर के मुझे पाता है डाल्टंस ने फिर भागने की कोशिश की होगी उससे भी बुरा हुआ है यह सब तो टपक गये कल तो बेचारे किताबे पढ़ रहे थे स्टैच्चु वाला गेम हिला मत मैं भी गहलूंगा खाना तयार है आजाओ खाना वैं आरा हूँ एक बंदा हाउट हो गया है यहले सब में जैंदी डाल्टंस फिर से मर गया है है सारी Bye-ya मुझे माफ करो मैं अपने आपको पैसा के अगर रोक नहीं सका हम सभी की कोई ना कोई खम्जोरी है मैं फिर जीट गया जेलर साथ इमर्जेंसी बस अब बहुत हुआ हम साइन्स की हेल्प लेके पता लगाएंगे कि सच क्या है जो आप जाक आओ विलिया तुम भी आओ पक्वास उस चुह वाली किताब में सब कुछ बेकार लिखा था दाल्टन्स तुम्हारे ली एक बूरी खबर आवरल हमारे बुक्त तीसरा राउंड कब शुरू होगा बताऊ ना ये शायद अब इस दुनिया में नहीं रहा इतने मेहनत कहने के बाद आराम करना बनता ही है काना तैयार है रुक जाल लबुचान पहली बार तुम हमारे किसी काम आरे आवरेल बस ये मरने का नाटक चालू रहने दो तक हम यहां से भाग सके नाटक लेकिन मुझे बहुत भूख लगी है तो पतला नहीं हो जाएगा एक्चली मुझे पतला होना है हाँ तो फिर बाद में खा लेना नहीं नहीं खाना तुम मुझे अभी चाहिए मैं तुम्हें बाहर बहुत सारा खाना कि लाओंगा लेकिन पहले तुम अपनी आखरी चली को कि तुम्हारा अंतिम संस्कार हम तीनों अपने गाउं में करें वह करने हम बाहर जाएंगे और तुम्हार से फर आवरेल जो बहुत खाना खाता था अब वो अमारे बीच नहीं रहा इसका मतलब आभ हम सबको भर पेट खाना मिलेगा मायन नाइट देख सकता गाउट्स दर्वादा खला रुक जाब आवरेल ने अपनी अंति में चली की खिकियों से वो दिवाल के सुरं तो नहीं जा रहा है इसमें से ना यह से चान आई होगा वरना भाग नहीं पाएंगे तूसरी तरफ जाकर कोशिश करता हो तुम धक्का देना चला धक्का दो मिलकर काम करेंगे भाईयों अकल के दुश्मान अगर तू ना होता तो हम कब के भाग जाता है किताब का क्लाइमेक्स बिल्कुल ऐसा है किताब लिखूंगा और उसके क्लाइमेक्स में मा तुम्हें बहुत मार होंगा किताब